प्रेंड वैलकम टो फूड अगरी क्लासेज तो आज हम आपके लिए लाए हैं कार्भोईडर के टॉपिक पर वीडियो तो वीडियो को सुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और कमेंट करें ताकि आगे भी आपको इस तरह की वीडियो में तो वाद इस कर्भाइड चर्भाइड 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 चंसिस्ट अप नेचर थी मोस्ट अबंडेंट क्लासेश अफ और अर्गनिक कंपाउंड दा अधर तू बिंग अफेट अन प्रोटीन कर्भाइड अरशेंशली सब्स्टेंस दैट आर मेड अप कारवन अधकर बना होता है वो cH CMilker बना होता है ठीक हे ता कर्भाइड अधकर डिएंटीज थी ब्रॉड कर टेगरी मानो सेकराइड ऐली शेकराड और पॉलिसेकराड मॉन सेकराड और पॉलिसेकराड मोन सेकराड अर्ठर एपर्जंट ग्रूपप करोड थैड चर्भाजड polymer that include the disaccharide and trisaccharide and compounds with as many and 10 monosaccharide linked into single molecule classification of carboidate broadly carboidate broadly classified three categories monosaccharide olive saccharide polysaccharide तो यहां पढ़ेंगे monosaccharides trios tetros pentos hexos तो trios के एक्जामपल है glycerol dehydro oxy acetone tetros के एक्जामपल है erythros और trios erbynose के एक्जामपल है oh sorry pentos के एक्जामपल है erbynose gyloze ribose deoxy ribose hexos के एक्जामपल है glucose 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 fructose minus trios का formula होता है glycerol dehydro oxy acetone का c3s6o3 erythro or trios का formula है c4s8o4 और arbynose और gyloze का formula है c5s10o5 और यहां जो हम बात करेंगे hexos के बारें बात करेंगे यहां से इक्जामपल में बहुत पूचे जाते हैं तो glucose का तो फर्मुला आपको आता होगा और ग्लक्टोज फ्रक्टोज और मैनोज का स्यम फर्मुला c6s2o6 तो जो फ्रक्टोज पूचा आते हैं कंप्रेंग एक्जामपल में क्या पूचाता है मैनोज किस का एक्जामपल में किस सबस्यादा किसमें मिलता है तो कॉर्णी सीर जो कॉर्ण सीरप होता है और सुगर किन होता है शुगर बीड़ उन्हें सबस्यादा पाया जाता है तो आई आगे देखते हैं कि मोना से कराइट मोना से करा आज अरव सिंपल सुगर और कंपाउंट बिच पोजेश फिरी अल्डिएट ची एंच एंच चे टोनिया एल्डिएट का गुरोप होता है तू मोर हीड्रक्षी ओह गुरोप होते हैं दिया हैं ते आर सिंपले स्वेट शुगर अन देन कैन नोट a carbon atom G-Posite and Eldos Ketos Depend upon their group यहां मैं आपको एक बार बता दू मुन सेक्राइट जो होते हैं बन glucose unit के होते हैं बन glucose unit से मिलका बना होता है ठाइब बैसे तो यह question मैं पूछा नहीं आ था पर लेकिन बताना है अब यहां देखिए कार्वो हाड़ेट कार्वो हाड़ेट फ्री कार्बोनिल ग्रूप और इन हैमी एसी टाइल फॉर्म गिप पॉजिटिव टेस्ट टू बैंड एंड फैलिंग देजिंट तो यहां मैं आपको बता दूँं कमटेट के बाँ पुछा आता है कि विश टेस्ट टू डिटर्माइन कारवाइडेट तो मॉलिश टेस्ट मो से हम डिटर्माइन कर सकते हैं कारवाइडेट को और विश टेस्ट तो कमटेट वह पूछा गया है बैंडिक एंड फैलिक देजिंट होते हैं मॉलिश टेस्ट में तो आगे देखें बिदाउट हैं वीन हाइड्रोलाइज आर्ट रिफार्ड रिफार्ड रिजूशिन शु सुगर के बारे में कार्वाइड हाइड्रेट बिदा फ्री एल्डिहाइड ए और फ्री एसी टॉन गुरूप दे आर इन हैमी एसीटाल और हैमी केटल फॉर्म डू नॉट है जेट डू सॉरी डू एकजेट मैचुरेश्ट मैचुरेशन डू फॉर्म ऑक्सो जोन्स बिद हैड्रो जैनी डू फॉर्म ऑक्सिमाइड विद हैड्रो ऑक्सील एमाइड एक्जामपल होते हैं रिदिशन सुगर के ग्लुकोज फ्रक्टोज लैक्टोज माल्टोज सेलो बायोस तो ओमोर रिदिशन सुगर अगर कमप्रेश्ट पूछा कि एक को से नहीं तो मोर हैड और की टॉन गुरुप इज नोट फ्री बट इन सीटेड यूटिलाइज इन बॉन फॉर्मेशन यह बॉन फॉर्मेशन में यूटिलाइज करते हैं दे आर एसीटाल और कीटोल फॉम दू नोट एग्जिबिट मैचुरेशन दू नोट फॉर्म ओसोजोंस दू नोट और इसकी एग्जामपल है सुक्रोज ग्लाइकोजन और इन्यूलिन नोन रिजिबिशन शुकर के एग्जामपल है सुक्रोज ग्लाइकोजन इन्यूलिन तो आए नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक ओल्लिव सेक्राइट तो ओल्लिव सेक्राइट डाइसेक्राइट फ़मुला होता है C12-H22-O11, प्राइसेगराइट का फर्मुला होते हैं C18-H32-O16, टतर सिकराइट का फुरमुला हता है C24-H42-O21, तो ड्री सेगराइट का एक्जाम्पल है Sucrose, Lactose और Maltose, ट्री सेगराइट का एक्जाम्पल है Rapheneuse, टेटर सेगराइट का एक्जाम्पल है इसमें एनस आता है पॉलिसेग्राइड आपको पैचान ना है तो कैसे पैचानेंगे जिसके पीछे एनस आ जाए सफिक्स में एनस वह कौन से होंगे पॉलिसेग्राइड तो पैंटोसोनास है और कॉंप्लέक्स पॉलिसेग्राइड तो एरबानाजवयलेंस पैंटोसोनास हैं थेक्सेवणास значит प्राज ग्लाइकोजन शेलुलोज मैननेन और गलक्तेन कॉंप्रक्स है शुगर पॉलिसेकराइट कौन से हैं शेलुलोज है मिसेलुलोज एंड गमेंड पैक्टिन इसलोज आएए नेक्स्ट टॉपिक औली शेकराइट तो तो दीजार कंपोज्ज सुगर ते लेट इल्ट तु टुटू मॉर मॉलक्ति गलुकोजन इंड मॉनो से करें होते हैं उनको और यो नीद्व मख़ी है उन्युलीचे ने करते हैं पूछा हुआ कॉमक्स है कि तफ हिसे निचे कर शक्राइड कितने मॉननु शक्राइड स्वाता तो टेंद टेंड मॉनिकलौ ऑप मौननु शक्राइड से मिलका बना पना घॉता है भी सुक्रोज, लेक्टोज, माल्टोज, सैलुबायोस, और टेट्रोज, जैन्टोबायोस, और मैलिबायोस, हालांकि इनके बारे में नहीं पुछा गया, पुछा ज्यादा, ये तीन के बारे में पुछा गया जाता है, सुक्रोज, लेक्टोज, माल्टोज, तो सुक्रोज, ड्राइब फॉर्म है गलुकोज प्लस फ्रक्टोज का है कुछ उजर बोलेंगे सर थोड़ा याद करने में नहीं हो पाता है तो इसका ट्रकी मेंने बनाया है जो माल्टोज है वो दो गलुकोज उनिट है इसे आप सिंपल से याद कर सकते हैं एैम् जीजी गलुकोज दो गलुकोज उनिट लेक्टोज एल गजीजी आपने यल्जी की टीवीशन होगी उससे एल गलुकोज प्लस गलक्टोज शुक्कृष सुनियल पिएप जी से गलुकोज ऐफ से फ्रक्टोज ठीक है अब आहिएँ ट्राय से कıरड़ तो ट्राइस एक यहां रिकारों फॉक्टार जाए था कि दुच्छाय के या। के बारे ने में बना मिया रहता है थो कि प्र वॉक्टारि लाइपि लोग्तौ फ्रक्ट्रौ्टर गुलुको में लाओंड, और फ्रक्ट्रौ hypothesis तो यहां इस्टायोज के बार में पूछा जाता है इस्टायोज की ड्रैफफर्म जो होती है वो होता है सुक्रोज प्लस रैफिनोज सुक्रोज और प्लस रैफिनोज पैंटा सेकराइड बैर्बे कोज इसके बार में ज्यादा पूछा नहीं जाता तो दा मॉल्कूल कंपोजिशन ऑफ थी लेगूम अलियो सेकराइड रैफिनोज इस्टायोज और बर्बसोज आए नेक्ष्ट डाइसेकराइड डाइसेकराइड कंपोज ऑफ तू मॉनो जॉइनिंग टू मॉनोसेकराइड भाई बायोसेंद्थेसे से ग्लुकूल लेटोज अवगलूकूल ठीकस माल तो यो ग्लुकूल है वाद चुकर है वो टेबल टेबल नेक्रेड प्लान्ट Schuckyयों सगर बीट हर अथनी यह जो है सुक्रोज पाए जाता है सुक्रोज पाए जाता है सुक्रोज केन, सुक्रबीट हनी, 80C सुक्रोज may be purified from plant source into brown white and powder सुक्र यहाँ बता ज़ता हूं, लेक्टोज मिल्क सुक्र होता है और the primary सुक्री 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 मिल्क प्रोडक्ट many people have problem digesting large amount of lactose कुछ लोग होते हैं जो large amount of lactose को digest नहीं कर पाते maltose produce when start breakdown यह जब start breakdown होता है तब produce होते है या यह जब produce होते है जब alcohol या beer manufacturer हो तो यह जब वो पूछा आ सकता है कि beer production के समय या alcohol production समय कौन सा सुगर हमें मिलता है तो मालStud आगे पॉलिसेराइट Containing 10 or more म्षोसेक्राइट् स्थ Confederacy एग्जंपल स्टार्च ग्लाइकोजन और फाइबर स्टारच और Allante ग्लाइकोजन डाइटिबर वॉते हैं तरह लांग चेन आप ग्नुपक पॉलिसेक्राइट делать ग्लुलोज गिव इस्टेक्चर तो प्लांच फाइबर और तो अबर डाइट ग्लाइकोजन एजन एनर्जी स्टोरेज सुगर प्रडूज बाइनिमल्स लिवर सेल सिंथेसिज ग्लाइकोजन आफ्टर रमील तो मैंटेन बलड ग्लुकोज लेवर अगे इस्टार्च तो टाय ग्लाइट प्लांट्स सोर्स हैं बीट, कॉंट, राइस, बारले, एटीशी तू टायप्स अब ड्री इस्टार्च होता है अमयलोज और अमयलोपैक्टिन और तो हम थोड़ा भी हाँ फिर कमप्रेटिटिवर्यंके वार्ट करेंगे अमयलोज और अमयलोपैक्टिन जो एमय जाता है आगे अमालोज अमालोज इस फॉर्म आप दाइस्टेट चैन लिनियर अवेद अल्फा बन फोर लिंकेज इंडिकेटिंग थी हंड़ेड टू फिप्टी फिफ्टी फाइब हंड़ेड ग्लुकोज यूनिट पर मॉल्कुल याद रखना ये कम्टिटिव पूछे होता है तो 300 तो 5500 ग्लुकोज यूनिट होता है बेट रेंज होता है टेन की पावर 5 तेन की पावर 6 जनरली इट इस अब वाटर सॉल्बिल अमालोज वाटर सॉल्बिल होता है याद रखना पूछा सकता है वाटर सॉल्बिल और इट्स गिप ब्लु कलर बिद आयोडीन रेंज अल्फा 1-4-2-1-1-6 लिंकेज मिल सकता है बन मॉलकुल दो अमालो पैक्तिन कंटिन फाइब फिप्टी थाउजन तो फैब लाक्स ग्लुकोज मॉलकुल और बेट जो रेंज है टेन की पावर 7 तो टेन की पावर 8 यह इन्सॉल्बिल होता है और पर्पल कलर देता है अबिद आयोडीन तैपस ऑप पॉली सेक्राइट सेलुलोज तो फॉर्म सेल बॉल इन प्लांट सेल की फॉर्म में होते हैं आल सो कॉल्ट फाइबर और या रिफेज इंडाइस्टिबल होते हैं हुमन के लिए गलाइकोजन दा स्ट्रॉंग फॉर्म अप गुलुकोज इन इस्टोर इन लिवर और मसल्स में यह इस्टोर होते हैं फाउंड इन टिनी अमांट इन मीट शोक्रोज नॉट फाउंड इन प्लांट नॉट इन फूर्ट सोर्स अब कारवाइड थैंक यू वीडियो को सब्सक्राइब करें लाइक करें और कमेंट जरूर करें अगर कोई वी आपको प्रॉडव्रम है तो आप कमेंट बॉक्स होई ताइप कर सकते हैं या मेरा नमबर वह देї रखा है आप मेरे को एनी टाइम कॉल कर सकते हैं और अगर आपको सब्सक्राइड कराने तो हम ब लोट करते हैं तो थेंक यू झाल झाल